Hello students, next हम स्टार्ट कर रहे हैं एग्जाम्पल नंबर 14 से। तो लास्ट हमने Introduction पार्ट पढ़ा एक्सरसाइज 10.4 के लिए, मतलब कि पूरा हाइपरबोला एक ही लेक्चर के अंदर आपको मिल जाएगा, कंप्लीट उसका डेरिवेशन, कंप्लीट उसका कंसेप्ट। तो लास्ट वन है, इससे जस्ट लास्ट है, नहीं देखा तो प्लीज चेकआउट करो उसको, ताकि आपका जो कंसेप्ट है हाइपरबोला को लेकर थोड़ा सा अच्छा क्लियर हो जाए। नेक्स्ट हम देखेंगे एग्जाम्पल नंबर 14 क्या कह रहा है। देखो आपको, एक मिनट पेन चेंज कर लेते हैं, ब्लू रेड क्या हो गया इसको थोड़ा सा, एक मिनट, सिस्टम शायद हो, हो गया चालू। हाँ, आपको क्या निकालना है, इन दो इक्वेशन दे रखी है आपके सामने और उनके coordinate of foci, vertices and all निकालना है। तो मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ। फर्स्ट वाले के अंदर हम सबसे पहले तो हाइपरबोला की इक्वेशन लिखते हैं, इसको कंपेयर करते हुए, है ना। तो इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला देखो क्या होती है हमारे पास, X square upon A square minus Y square upon B square equals to one, ये होती है, ठीक है सर। अब आप इसको कंपेयर करें किससे, वो सॉरी इससे कंपेयर करें इसको, ऑन कंपेयरिंग, ऑन कंपेयरिंग देखो इक्वेशन जो है आपकी एक्स स्क्वायर अपॉन नाइन की जगह मैं थ्री का होल स्क्वायर कर दूं, वाई स्क्वायर अपॉन यहाँ फोर का होल स्क्वायर कर दूं इक्वल्स टू वन। यहाँ से हमने क्या देखा, ए का वैल्यू थ्री आ गया, बी का वैल्यू फोर आ गया। अब आपको क्या निकालना है, सी, सी का वैल्यू क्या होता है, root A square plus B square, formula है, देख लेना आप लोग, इंट्रो पार्ट में बताया है। Three square plus four square three three nine four square twenty five. C का वैल्यू कितना आ गया आपके पास, फाइव हो गया। अब मुझे पता है जो हाइपरबोला रहता है वो इस साइड से रहता है, दोनों साइड से, है ना, इधर पॉजिटिव मतलब इधर पॉजिटिव और इधर नेगेटिव, मतलब टू रहेंगे आपके पास। तो इनसे मैं क्या कह सकता हूँ, जो आपके पास कोऑर्डिनेट आए, जो आपके पास कोऑर्डिनेट्स ऑफ फोकी आए, वो क्या हो गया आपके पास, एक्स एक्सिस के अलोंग रहेगा ये, है ना, तो एक्स एक्सिस के अलोंग रहेगा तो प्लस माइनस रहेगा भाई, इस साइड पॉजिटिव इस side negative, plus minus five comma zero. अगला coordinate of vertices, coordinate of vertices, vertices कौन होता है, यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस ए रहता है, ए की वैल्यू देखो कितनी थ्री है, तो एक इस साइड भी रहेगा इस साइड भी रहेगा, तो प्लस माइनस थ्री हो जाएगा ये, ठीक है। अगला इसेंट्रिसिटी है आपके पास, इसेंट्रिसिटी कितना रहता है, E equals to C by A, C का वैल्यू अब ध्यान रखें जब इसेंट्रिसिटी वैल्यू लिखेंगे तो प्लस माइनस दोनों रखनी, एक ही रखनी है आपको। पॉजिटिव का फाइव रखेंगे हम यहाँ पर, देखना पॉजिटिव का एक सेकंड, हाँ पॉजिटिव का फाइव हो गया सी, और ए का वैल्यू कितना है हमारे पास, थ्री है, ठीक है। ये हो गया इसेंट्रिसिटी। और देखो क्या है, लेटस रेक्टम, लेटस रेक्टम कितना होता है, two B square upon A, B का वैल्यू देखो कितना है, फोर का स्क्वायर अपॉन ए का वैल्यू कितना है, थ्री, तो टू मल्टीप्लाई फोर फोर ज़ा सिक्सटीन बाय थ्री, तो ये हो गया sixteen to thirty two by three, ये लो ये हो गया लेटस रेक्टम, यानी एल से डिनोट करते हैं इसको। क्लियर है यहाँ पे, तो ये हो गया कंप्लीट आपके पास पार्ट वन। नेक्स्ट देखेंगे पार्ट टू क्या कह रहा है।
Y square minus sixteen x square equals to sixteen. यहाँ पर वन चाहिए मुझे जनरल इक्वेशन कंपेयर करने के लिए, तो मैं क्या करूंगा, इसको डिवाइड कर दूंगा बोथ साइड बाय सिक्सटीन। तो ये y square upon sixteen minus x square, यहाँ पर सिक्सटीन और यहाँ पर सिक्सटीन है, दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर सिक्सटीन बाय सिक्सटीन वन हो गया। तो देखो फाइनल इक्वेशन क्या बनी, वाई स्क्वायर अपॉन फोर का whole square minus x square upon one का whole square equals to one. अब ध्यान रखना, अब आपके पास कंडीशन थोड़ी सी डिफरेंट है। हमने इक्वेशन पढ़ी थी पीछे वाली, देखो x square upon a square, लेकिन ये कंडीशन क्या है, y square upon a square वाली कंडीशन है, minus x square upon b square. देखो ये वाली कंडीशन थी तो y square upon b square था, तो y square upon a square वाली कंडीशन बनेगी। बट यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस है, क्या चेंजेस है देखो इधर, ये पैराबोला और हाइपरबोला आपका ऐसे बनेगा, ऐसे along y axis, along y axis जाएगा ये, ठीक है ठीक है। तो यहाँ पर देखो ए का वैल्यू हो गया फोर और बी का वैल्यू कितना हो गया वन। अगर मैं यहाँ से सी का वैल्यू निकालूं तो फोर का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यानी कि रूट सेवनटीन हो गया ये। आया कुछ समझ में? बिल्कुल सर आ गया। अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे कि आपके पास ए का वैल्यू निकल गया, सी का वैल्यू निकल गया और बी का वैल्यू निकल गया, ठीक है सर निकल गया। अब आपको यहाँ पर सिंपली क्या करना है, कोऑर्डिनेट लिखना है। तो मैं लिखूंगा सबसे पहले कोऑर्डिनेट्स ऑफ फोकी। तो क्या होगा वो plus minus root seventeen C की जो वैल्यू। अब आप चीज ध्यान देना, हाँ एक मिनट, अब यहाँ पर एक चीज आप ध्यान देना, अब आपके जो कोऑर्डिनेट है वो कहाँ पर है, इस पर है, अलोंग वाई एक्सिस है। अब ये सारी वैल्यू, सी की वैल्यू भी यहां से यहाँ के बीच में होगी, सी की वैल्यू यहां से लेके यहां तक होगी। इसका मतलब अलोंग वाई एक्सिस एक्स की वैल्यू जीरो होती है तो zero comma plus minus root seventeen लगाना है, ये चीज आप ध्यान देना ना। अगला coordinate of, coordinate of vertices. अब देखो वर्टिसेस कहाँ होते हैं सर, ऑब्वियस होता है वर्टिसेस भी यहीं होंगे, तो यहाँ पर भी आपको अलोंग वाई एक्सिस ले रहे हैं तो एक्स की वैल्यू जीरो रखनी है इस बार, और वाई की वैल्यू मैं प्लस माइनस फोर पुट कर दूंगा। क्लियर है यहाँ पे? और नेक्स्ट आ गई अपने पास eccentricity, E equals to C upon A होता है, सी का वैल्यू रूट सेवनटीन, ए का वैल्यू फोर। और देखो लास्ट वन कौन सा पूछ रहा था आपसे, latus rectum, L equals to two b square upon a. Two b का वैल्यू कितना हो गया आपके पास, वन हो गया है, और इसका वैल्यू कितना हो गया आपके पास, ए का वैल्यू फोर हो गया है, तो ये कटेगा टू टाइम, तो ये हाफ बच जाएगा। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया क्वेश्चन में, क्लियर है यहाँ पे? तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, बस आपको ये पता होना चाहिए कि इक्वेशंस क्या है, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला क्या होती है, लेटस रेक्टम क्या होता है, फॉर्मूलाज याद रखो, बस मेनली आपका काम बन जाएगा। क्लियर है यहाँ पे? Example 14 complete.